हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं सभी लोग ठीक और स्वस्थ होंगे। तो आज हम लोग प्रोबेबिलिटी में क्वेश्चन ऑफ डे में अगेन इस क्वेश्चन का सोल्यूशन करते हैं। इसके पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोग मैथ का होल रिवीजन करना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में math revision के नाम से एक सेक्शन बना हुआ है, और यदि आप लोग उससे भी कम समय में इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में ही क्वेश्चन ऑफ द डे के नाम से एक सेक्शन बना हुआ है, वहां से जाकर आप लोग कंप्लीट रिवीजन कर सकते हैं। जरा इसको देखा जाए क्या गिवन है बच्चों, ऐसा क्वेश्चन बोर्ड में बहुत पूछता है। क्या गिवन है? P A equal to one by two, P B equal to one by three and P A intersection B equal to one by six, then find. पहला हमको फाइंड करना है क्या बच्चों, पी ए नहीं, क्या है, ए नहीं और बी नहीं, ए नहीं और बी नहीं। इसका मतलब ये हुआ P not A and not B, not A and not B. तो इसको सिंबल में कैसे लिखते हैं, लिखना सीखे हम लोग। पी ए पर डैश लिखेंगे तो पी ए नहीं हो गया, नॉट ए का मतलब ए डैश, एंड का मतलब होता है इंटरसेक्शन, ए नहीं का मतलब हुआ ए डैश, और का मतलब होता है इंटरसेक्शन, और यहां पे क्या हो जाएगा बी डैश। तो यहां से हो जाएगा P A union B dash whole dash. A De Morgan theorem में हम लोग जानते हैं कि A dash union sorry A intersection B dash अगर रहे तो A dash union B dash लिख सकते हैं, और ए यूनियन बी डैश रहे तो क्या लिखेंगे, A dash intersection B dash, ये साइन कन्वर्ट हो जाते हैं। ये डी मॉर्गन थ्योरम से हम लोग जानते हैं। तो इस पर डैश और इस पर डैश अलग अलग है, एक साथ जब डैश करेंगे तो इंटरसेक्शन यूनियन में बदल जाएगा। और ये भी हम लोग जानते हैं कि पी ए और प्लस पी ए डैश किसी इवेंट के होने और न होने का जो प्रोबेबिलिटी होता है वन होता है। इसका मतलब अगर हम लोग पी ए डैश लिखें तो वन माइनस पी ए हो जाएगा। वन माइनस क्या हो बच्चों, पी ए। सिमिलरली ये क्या हो जाएगा, one minus P A union B. इसका मतलब जैसे ही डैश हटता है वैसे ही वन में से इसको सब्सट्रैक्ट कर देते हैं, लेकिन हमें पी ए यूनियन बी यहाँ पे नहीं फाइंड है, तो वन माइनस क्या लिखेंगे, पी ए यूनियन बी का फार्मूला था P A plus P B minus P A intersection B. इससे हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे तो one minus P A, P A की वैल्यू कितना है one by two, P B की वैल्यू क्या है one by three, P A intersection B क्या है वन बाई सिक्स है। क्या बच्चों, वन बाई सिक्स। तो इसको जब हम लोग सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ से हमें क्या ऑब्टेंड हो जाएगा, पी ए नहीं और बी नहीं, P not A and not B. इसको सॉल्व कर सकते हैं हम लोग। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसका सेकेंड पार्ट क्या गिवन है बच्चों। सेकेंड पार्ट हमें गिवन है यहाँ पे पी ए नहीं या बी नहीं, ए नहीं या बी नहीं। इसका मतलब हुआ पी नॉट ए और नॉट बी। तो सिंबल कैसे लिखेंगे इसे, पी यहाँ पे लिखेंगे ए नहीं का मतलब ए डैश, और का मतलब यूनियन, बी नहीं का मतलब बी डैश। तो अलग अलग ए और बी पर डैश है, इसको एक साथ करें तो डी मॉर्गन थ्योरम के अनुसार क्या हो जाएगा, इंटरसेक्शन हो जाएगा, होल डैश हो जाएगा। इसको लिख सकते हैं one minus P A intersection B. यहाँ से one minus P A intersection B की वैल्यू वन बाई सिक्स हमें गिवन है, तो ये क्या हो जाएगा, six, six minus one equal to five by six हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों, फाइव बाई सिक्स। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसका थर्ड पार्ट। क्या बच्चों, थर्ड क्या गिवन है, थर्ड गिवन है पी ए नहीं और बी, इसका मतलब P not A and B, इसका मतलब ये हुआ पी सिंबल लिखे ए नहीं, एंड का मतलब इंटरसेक्शन बी। तो हम लोग इसके पहले पढ़ चुके हैं कि अगर ऐसा प्रोबेबिलिटी आएगा तो इसका क्या हम लोग करते हैं, दोनों का यूनियन ले लेते हैं, A union B, P A union B में से क्या करेंगे बच्चों, पी ए को सब्सट्रैक्ट कर देंगे। पी ए यूनियन बी में से जिसका डैश रहता है उसको सब्सट्रैक्ट कर देते हैं, P A union B minus P A. तो यहाँ से क्या हमें ऑब्टेन हो जाएगा, P A union B, P A plus P B minus P A intersection B minus P A. तो यहाँ से पी ए और पी ए कैंसिल हो जाएगा, क्या बच जाएगा, P B minus P A intersection B बच जाएगा यहाँ से। तो यहाँ से बच जाएगा पी बी की वैल्यू कितना है, one by three minus P A intersection B क्या है, वन बाई सिक्स। सॉल्व कर लेंगे तो हमें पी ए नहीं और बी ऑब्टेंड हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं यहाँ पे इसका फोर्थ पार्ट क्या गिवन है, पी ए और बी नहीं, ए और बी नहीं, लिखेंगे ऐसे P A and not B. इसको सिंबल फॉर्म में कैसे लिखेंगे, पी ए हो जाएगा ए, एंड का मतलब intersection not B, B dash हो जाएगा। अब यही बोले हैं पी ए यूनियन बी में से पी बी को सब्सट्रैक्ट कर देंगे, इसको बच्चों पी बी को, इसे हम लोग लिख सकते हैं P A plus P B minus P A intersection B minus P B, minus क्या हो जाएगा पी बी, तो पी बी और पी बी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से क्या बच जाएगा P A minus P A intersection B, जिसका मतलब जिसका डैश रहेगा उसे यूनियन में से सब्सट्रैक्ट कर देंगे। तो यहाँ से क्या बच जाएगा पी ए, पी ए की वैल्यू कितना है One by two minus P A intersection B one by six. इसको सॉल्व कर देंगे तो हमें P A and not B obtained हो जाएगा। तो हमें ऐसे लैंग्वेज गिवन रहेगा, पहले उसे सिंबल फॉर्म में चेंज करना पड़ेगा और उसके बाद फार्मूलेट करके फाइंड करना पड़ेगा। इसके लिए कुछ फॉर्मूले।